Hello guys, good morning to all of you. Welcome to Learn with Laxmi Sharma. आज है 6 सितंबर 2022 और आज की टॉप 20 करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आपको इन 20 क्वेश्चंस के डिटेल्ड Explanation के साथ साथ स्टैटिकल करंट अफेयर्स भी कवर कराया जाएगा। और इस वीडियो की PDF आप इसके डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर Download भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, Teachers Day is celebrated every year on the birth anniversary of dash. शिक्षक दिवस हर साल किनकी जयंती पर मनाया जाता है? इसका आंसर है option D, doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan जो इंडिया के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे और ये इंडिया के सेकंड प्रेसिडेंट थे, जिनके जन्म दिवस के अवसर पर हर साल 5 सितंबर को टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। इनका जन्म 5 सितंबर 1888 को हुआ था और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत टीचर के रूप में किया था। ये एक जाने माने स्कॉलर और फिलोसफर थे और इन्हें 1954 में भारत रत्न अवार्ड भी दिया गया था। हालांकि इनका जन्म 5 सितंबर 1888 को हुआ था, लेकिन पहला टीचर्स डे 1962 में इनके सेवेंटी सेवेंथ बर्थ एनिवर्सरी के अवसर पर सेलिब्रेट किया गया था। और इस बार 2022 में टीचर्स डे की थीम रखी गई है leading in crisis, reimagining in the future. इसके अलावा आपको ये भी याद रखना है कि वर्ल्ड टीचर्स डे 5 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है और 5 सितंबर को नेशनल टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who won the election of the Prime Minister of the United Kingdom? United Kingdom के प्रधानमंत्री का चुनाव किसने जीता? इसका आंसर है option B, Liz Truss. Liz Truss जो कंजर्वेटिव पार्टी से बिलोंग करती है, इन्हें यूनाइटेड किंगडम का नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट किया गया है। इन्होंने इस इलेक्शन में अपने अपोनेंट ऋषि सुनक को हराकर यूनाइटेड किंगडम की नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट की गई हैं, जिसमें इन्हें 81,326 वोट्स मिले हैं, जबकि ऋषि सुनक को 60,399 वोट्स मिले थे। और अब लिज ट्रस कंजर्वेटिव पार्टी की फोर्थ प्राइम मिनिस्टर होंगी। इनसे पहले यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर थे बोरिस जॉनसन, जिन्हें इन्होंने रिप्लेस किया है। Next question is, who won the gold medal in the Malaysian chess meet? मलेशियाई शतरंज प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक किसने जीता? इसका आंसर है ऑप्शन ए, अनिस्का बियानी। अनिस्का बियानी ये मात्र 6 साल की हैं, जिन्होंने Malaysian age group rapid chess championship में गोल्ड मेडल जीता है। ये चैंपियनशिप मलेशिया के कुआलालंपुर में आयोजित की गई थी।
जिसमें इन्होंने अंडर सिक्स ओपन कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। और इससे पहले अनिस्का बयानी जुलाई 2022 में अंडर सेवन प्लेयर्स में क्वालिफाई कर चुकी हैं। ये टूर्नामेंट तेलंगाना के हैदराबाद में आयोजित की गई थी। Next question is, who won the 2022 Dutch Formula One Grand Prix? 2022 Dutch Formula One Grand Prix किसने जीता? इसका आंसर है option C, Max Verstappen. Max Verstappen जो रेडबुल के फार्मूला वन के ड्राइवर हैं, इन्होंने हाल ही में आयोजित हुए Dutch Formula One Grand Prix को जीता है। इस ग्रैंड प्रिक्स को जीतने के साथ ही इन्होंने इस सीजन में अब तक 10 रेसेस जीते हैं और इन्होंने अब तक बहत्तर पोडियम फिनिश किए हैं, जिसमें इन्होंने इस रेस में 26 पॉइंट्स हासिल किए हैं। मैक्स वर्स्टापन 2021 में भी डच ग्रैंड प्रिक्स जीता था और इन्होंने अब तक अपने करियर में 30 रेसेस जीते हैं। Next question is, recently Cyrus Mistry passed away, he was the former chairman of which company? हाल ही में साइरस मिस्त्री का निधन हो गया है, वे किस कंपनी के पूर्व अध्यक्ष थे? इसका आंसर है ऑप्शन बी, टाटा सन्स। हाल ही में साइरस मिस्त्री की कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई है। ये टाटा सन्स के फॉर्मर चेयरमैन थे और ये एक जाने माने इंडस्ट्रियलिस्ट थे। ये टाटा सन्स के पहले ऐसे नॉन इंडियन चेयरमैन थे जिन्होंने टाटा ग्रुप को लीड किया था। साइरस मिस्त्री ये आयरलैंड से बिलोंग करते थे, जिन्हें टाटा सन्स का चेयरमैन बनाया गया था और 2016 में इन्होंने टाटा सन्स के चेयरमैन के पद से इस्तीफा दे दिया था। इसके अलावा ये नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल के भी मेंबर रह चुके हैं। Next question is, when was the International Day of Charity observed? अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया गया? इसका आंसर है option A, fifth September. Fifth September को मदर टेरेसा की डेथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की जाती है, इसलिए हर साल पाँच सितंबर को इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। मदर टेरेसा जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ चैरिटी और लोगों की मदद करने में बिताई है, इन्हें 1979 में नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया था और इस दिन लोगों के ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स के लिए अवार्ड दिया जाता है। इस डे को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली द्वारा 17 दिसंबर 2012 को डिक्लेयर किया गया था। तब से हर साल 5 सितंबर को इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है guys, who has been given an additional charge as the CEO of Sansad TV? Sansad TV के सीईओ के रूप में किसे अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, उत्पल कुमार सिंह। उत्पल कुमार सिंह जो लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल हैं, इन्हें हाल ही में संसद टीवी के सीईओ के लिए एडिशनल चार्ज दिया गया है। इन्होंने इस पोस्ट के लिए रवि कपूर को रिप्लेस किया है, जिन्हें 2021 में अपॉइंट किया गया था। संसद टीवी इसे सितंबर 2021 में लॉन्च किया गया था, जिसे अब लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी चैनल्स के साथ मर्ज कर दिया गया है। Next question is, Which city will host the first homeopathy international health summit? पहले होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? इसका आंसर है option B Dubai. United Arab Emirates के दुबई शहर पहली होम्योपैथी इंटरनेशनल समिट को होस्ट करने वाली है। इस समिट के एम है होम्योपैथिक सिस्टम को प्रमोट करना, जिससे होम्योपैथी ट्रीटमेंट के बारे में लोगों को अवेयर किया जा सके। इस समिट में इंडिया की तरफ से अश्विनी कुमार चौबे, जो कि एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट्री और क्लाइमेट चेंज के स्टेट मिनिस्टर हैं, ये इस मीटिंग को अटेंड करेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, Recently which of the following has been approved by the Indian government? हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किसे मंजूरी दी गई है? इसका आंसर है option C Hyderabad liberation day. बहुत टाइम से हैदराबाद लिबरेशन डे सेलिब्रेट करने की डिमांड हो रही थी, इसलिए इंडियन गवर्नमेंट ने हाल ही में इसे अप्रूवल दिया है। इसे 2022 से 2023 तक सेलिब्रेट किया जाएगा, जिसमें 17 सितंबर 2022 को मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर इसकी ओपनिंग सेरेमनी को होस्ट करेगी। इस डे को उस इवेंट के रिमेम्बरेंस में सेलिब्रेट किया जाएगा जब हैदराबाद को इंडिया में 1948 में शामिल किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, Public sector banks will open 300 branches by dash. सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक कौन से साल तक 300 शाखाएं खोलेंगे? इसका आंसर है ऑप्शन ए दिसंबर 2022। दिसंबर 2022 तक पब्लिक सेक्टर बैंक्स अपने 300 ब्रांचेस को खोलने वाली है और इन ब्रांचेस को उन एरियाज में खोला जाएगा जहां कोई भी बैंक के ब्रांचेस नहीं हैं। इन ब्रांचेस को ऐसे विलेजेस में खोला जाएगा जहां 3000 से ज़्यादा का पॉपुलेशन हो, जिससे रिमोट एरियाज के लोगों को फैसिलिटी प्रोवाइड की जा सके। इन 300 ब्रांचेस में से शामिल है 95 ब्रांचेस जिसे राजस्थान में खोला जाएगा और मध्य प्रदेश में 54 ब्रांचेस खोले जाएंगे। इसके अलावे और कई स्टेट्स में ब्रांचेस खोले जाएंगे। और ये डिसीजन बैंकों द्वारा इसलिए लिया गया क्योंकि स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी में इन बैंकों को कहा गया था कि ये ऐसे रिमोट एरियाज में अपने ब्रांचेस खोले जहां कोई भी बैंक के ब्रांचेस नहीं हो, इसलिए ये पब्लिक सेक्टर बैंक्स अपने 300 ब्रांचेस को खोलेंगी। Next question is, who won the 28th Abu Dhabi Masters chess tournament 2022? 28वां अबू धाबी मास्टर्स शतरंज टूर्नामेंट 2022 किसने जीता? इसका आंसर है ऑप्शन डी अर्जुन इरिगेसी। अर्जुन इरिगेसी जो इंडियन ग्रैंड मास्टर हैं, इन्होंने हाल ही में आयोजित हुए 28th Abu Dhabi Masters chess tournament 2022 को जीता है। ये tournament Abu Dhabi chess club और माइंड गेम्स फेडरेशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसे यूएई के अबू धाबी में आयोजित किया गया था। इस टूर्नामेंट में अर्जुन इरिगेसी ने स्पेन के डेविड एंटोन गुइजारो को फाइनल राउंड में हराकर ये टूर्नामेंट को जीता है, जिसमें इन्हें इस टूर्नामेंट में 7.5 पॉइंट्स मिले हैं। और करेंटली ये लाइव रैंकिंग में इंडिया में नंबर 3 पोजीशन पर है और इसके साथ ही ये वर्ल्ड में ट्वेंटी फोर्थ रैंक पर है।
हमारा अगला क्वेश्चन है, Who authored the book titled When the Heart Speaks, Memoirs of a Cardiologist? इस बुक को किसने लिखा है? इसका आंसर है ऑप्शन बी उपेंद्र कौल। उपेंद्र कौल जो कि इंडिया के जाने माने कार्डियोलॉजिस्ट हैं, इन्होंने हाल ही में इस बुक को लिखा है जिसका टाइटल है When the Heart Speaks, Memoir of a Cardiologist. इस बुक को कोणार्क पब्लिशर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा पब्लिश किया गया है। और उपेंद्र कौल को इंडियन मेडिसिन में कंट्रीब्यूशन के लिए इन्हें 1999 में डॉक्टर विधान चंद्र रॉय अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा इन्हें 2006 में पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था। Next question is, how many days of maternity leave have been approved in case of early child death? बाल मृत्यु के मामले में कितने दिनों का मातृत्व अवकाश स्वीकृत किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी 60 डेज। हाल ही में Ministry of Personnel Public Grievance and Pension ने यह डिसीजन लिया है कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट फीमेल स्टाफ को 60 डेज का मैटरनिटी लीव दिया जाएगा। ये एक तरह की स्पेशल मैटरनिटी लीव होगी जिसमें अगर बेबी के डिलीवरी के दौरान या डिलीवरी से पहले अगर मृत्यु हो जाती है या फिर जन्म के तुरंत बाद उसकी डेथ हो जाती है, इस केस में 60 दिन की मैटरनिटी लीव दी जाएगी। और ये स्पेशल मैटरनिटी लीव केवल सेंट्रल गवर्नमेंट फीमेल स्टाफ के लिए है और ये फैसिलिटी केवल उन फीमेल स्टाफ को दिया जाएगा जिनके बच्चे गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड हॉस्पिटल में जन्म लिए हों। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as CMD of Shipping Corporation of India? भारतीय नौवहन निगम के सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन बी बिनेश कुमार त्यागी। हाल ही में बिनेश कुमार त्यागी को शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का नया चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। इनकी appointment appointment committee of cabinet ने की है और इन्हें इस पोस्ट के लिए 5 साल के लिए अपॉइंट किया गया है। शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया इसे 2 अक्टूबर 1961 को फाउंड किया गया था और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। Next question is, which bank has collaborated with ADB to promote supply chain solutions in India? Bharat में आपूर्ति श्रृंखला समाधान को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक ने एडीबी के साथ सहयोग किया है? इसका आंसर है option A IndusInd bank. IndusInd bank ने हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ कोलैबोरेट किया है जिससे इंडिया में फाइनेंसिंग इंप्रूवमेंट हो और सप्लाई चेन सॉल्यूशन को प्रमोट किया जा सके। इस कोलैबोरेशन के लिए इंडसइंड बैंक ने एडीबी में 560 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं। इंडसइंड बैंक इसे 1994 में फाउंड किया गया है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसके चेयरमैन है अरुण तिवारी और इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है सुमंत कटपालिया। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who represented India in the Gastech Milan 2022 summit?
गैस्टेक मिलन 2022 शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? इसका आंसर है option D Hardeep Singh Puri. Hardeep Singh Puri जो कि इंडिया के petroleum and natural gas union minister हैं, इन्होंने हाल ही में आयोजित हुए गैस्टेक मिलन 2022 समिट को रिप्रेजेंट किया है। ये समिट इटली में आयोजित की गई थी। इसके अलावा हरदीप सिंह पुरी इस डिस्कशन को भी चेयर करेंगे, जिसका नाम है India spotlight powering India's energy industry new avenues for a sustainable future. इसके साथ ही ये मिनिस्ट्रियल पैनल डिस्कशन में भी पार्ट लेंगे, जिसका नाम है energy security and transition. Next question is, how many teachers have been conferred with the national awards on teachers day? शिक्षक दिवस पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन बी 46। टीचर्स डे के ओकेजन पर नई दिल्ली में 46 सेलेक्टेड टीचर्स को नेशनल अवार्ड्स दिया गया है और ये अवार्ड्स इन्हें इंडिया के प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने दिया है। इन अवार्ड्स में इन्हें एक सर्टिफिकेट, पचास हजार रुपये कैश और एक सिल्वर मेडल दिया गया है। द्रौपदी मुर्मू जो कि इंडिया की फिफ्टींथ प्रेसिडेंट हैं। Next question is, who authored the book titled Back to School Question and Answer Session with Business Students? Back to School Question and Answer Session with the Business Students नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसका आंसर है option C Warren Buffett. Warren Buffett जो वर्ल्ड के सेवेंथ वेल्दिएस्ट पर्सन है, इन्होंने हाल ही में इस बुक को लिखा है जिसका टाइटल है back to school question and answer session with business students. Next question is, which motor company launched India's first liquefied natural gas fueled green truck manufacturing plant? किस मोटर कंपनी ने भारत का पहला liquid natural gas fuel green truck manufacturing plant को लॉन्च किया है? इसका आंसर है option A Blue Energy Motors. India के पहले liquefied natural gas fuelled green truck manufacturing plant Maharashtra के पुणे में खोला गया है और इस प्लांट को road transport and highway union minister Nitin Gadkari ने इनॉग्रेट किया है। इस प्लांट की कैपेसिटी लगभग दस हज़ार ग्रीन ट्रक्स को एनुअली बनाने की होगी और इसमें ऐसे व्हीकल्स बनाए जाएंगे जिससे पॉल्यूशन नहीं होती है। इस फैसिलिटी के लिए ब्लू एनर्जी मोटर्स ने फियाट पावर टेन टेक्नोलॉजी के साथ कोलैबोरेट किया है, जिसमें इसमें बी एस सिक्स इंजन्स लगाए जाएंगे। Next question is, which IIT has partnered with Inspire Institute of Sports to develop advanced boxing analytics software? उन्नत बॉक्सिंग एनालिटिक्स सॉफ्टवेयर विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के साथ भागीदारी की है?
इसका आंसर है ऑप्शन डी आईआईटी मद्रास। 2024 के ओलंपिक्स में इंडिया के बॉक्सिंग में ज़्यादा से ज़्यादा मेडल्स आ सके, इसके लिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मद्रास ने इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के साथ कोलैबोरेट किया है। इस कोलैबोरेशन के under advanced boxing analytics platform, जिसका नाम स्मार्ट बॉक्सर है, इसे डेवलप किया जाएगा। इस स्मार्ट बॉक्सर में आईओटी मतलब internet of things based sensors लगाए गए हैं। इसके अलावा इसमें वीडियो कैमरास भी लगाए गए हैं, जिससे बॉक्सर के परफॉर्मेंस को अच्छे से एनालिसिस किया जाएगा और उनके परफॉर्मेंस को सुधारा जाएगा, जिससे इंडिया को ज़्यादा से ज़्यादा बॉक्सिंग में मेडल मिल सके। आईआईटी मद्रास इसके डायरेक्टर हैं professor V Kamakoti. So guys, ये थे आज के टॉप 20 क्वेश्चंस। पिछले वीडियो मैंने क्वेश्चन पूछा था, which state recently celebrated the Nuakhai festival? इसका आंसर था ऑप्शन बी ओडिशा। अगले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। So the question is, who has been nominated as executive chairman of NALSA? NALSA के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं कल्याण चौबे, लक्ष्मण नरसिम्हा, यमुना कुमार चौबे या डीवाई चंद्रचूड़। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। सो गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और इस वीडियो की PDF आप इसके डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर Download कर लीजिएगा। Thanks for watching guys and have a good day. Bye guys.